साउथ सुपरिश्टार थलापती विजे को भीड़ने गेरा इस वज़ा से एक्टर को मांगनी पड़ गई माफी नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारेशनल बॉलिवूड डॉम पर साउथ के स्टार थलापती विजे की फिल्मों का बोक्स ओफिस पर जम कर सिक्का चलता है उनकी फेन फोलोईंग काफी बड़ी तादाद में है उनकी एक जलक पाने के लिए उनके चाहने वाले तरस्ते हैं और जब एक्टर उनके बीश में मौजूद हो तो भला वो ये मौका केसे जाने देते हैं एसा ही कुछ हुआ चेनने के इस्थानी निकाय चुनाओ के दोरान जब वहां अभीनेता थलापती विजे वोट डालने के लिए गए तो भीड बेकाबू हो गई जिससे मद्दान इस तल पर थोड़ी असुईदा हुई लेकिन अब एक्टर थलापती विजे ने इस परेशानी के लिए सबसे माफी मांगी है तमेल नाड़ो में सहरी निकाय चुनाओ के लिए मद्दान शुरू हो गया है इस दोरान अपने मत का इस्तिमाल करने साउत एक्टर थलापती विजे भी पहुचे अब जैसे ही वहां मोजूद उनके फेंस को उनके आने की भनक लगी उनके साथ एक स्पिचर लेने के लिए तूट पड़े हर कोई उन्हें देखने के लिए उनके पास जाने लगा इतना ही नहीं लोग उनकी गाड़ी के पीछे दोड़ने लगे जिससे वोटिंग एरिया में बाकी वोट देने आये लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ा पर जैसे ही वीजे ने देखा तो उन्होंने मद्दान केंडर पर असुईदा के लिए इस्टेशन के अधिकारियों और जन्ता से माफी मांगी और फेंस को थोड़ा सयम बरतने की रिक्वेस्ट की थलापती वीजे साउथ इंडरेस्ट्री का पॉपुलर नाम है अपनी एक्टिंग और फिल्मों की वज़े से वो अकसर लाइम लाइट में रहते हैं मास्टर, सरकार, थेरी, मर्सल, उपक के बिगिल पूली जैसी फिल्में कर चुके हैं वहीं उनके आगामी फिल्म बीष्ट थलापती चाचचच जल्द ही सिनेमा घरों में दस्तक देगी वीजे तामिल इंडरेस्ट्री के सबसे ज़्यादा फिस पाने वाले एक्टर है अपनी आने वाली फिल्म थलापती 66 के लिए वहां 100 करोड की फिस ले रहे हैं फिस के मामले में उन्होंने रजनीकांत को भी पिछाड दिया है रजनीकांत ने फिल्म दरबार के लिए 90 करोड रुपे की फिस ली थी 18 साल की उम्रे में ही विजे ने नलेई या थिरप्पू से अपना एक्टिंड डेब्यू किया था इस फिल्म में उनका नाम विजे था इसी नाम से उन्होंने आठ फिल्मों में काम किया है आज वो साउथ इंडेस्टी पर राज कर रहे हैं उनकी फिल्मों को लोग बहत पसंद करते हैं और स्क्रीन पर उनकी बस एक जलक देखने के लिए बेताब रहते हैं तो दोस्तों आपकी जो भी हो रहा है कमेंट सेक्षन आपके लिए खुला हुआ है और अगर आपने अभी तक हमारे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे और इसी तरह के खबरों के लिए बने रही हमारे चेनल के साथ